नमस्कार, स्वागत है आपका इस YouTube channel GK with RK में। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दिल्ली पुलिस के बारे में। देखिए, इसका नोटिफिकेशन जारी होते ही हज़ारों लोगों की जो उम्मीद थी वो फिर से जाग उठी है, क्योंकि बहुत दिनों से vacancy नहीं आ रही थी और इसके बीच में यदि दिल्ली पुलिस के द्वारा vacancy निकाला गया है, वो भी अच्छी खासी पोस्ट पर। यहाँ पे देखिए पाँच हज़ार आठ सौ छियालीस कांस्टेबल पद के जो है vacancy निकाली गई है इस पद पर। तो दोस्तों, किसी का भी उम्मीद जग जाता है नौकरी लेने की, क्योंकि दिल्ली पुलिस ये प्रोफाइल वाली जॉब है। तो इसी के बारे में हम यहाँ पे बात करने वाले हैं। इसके बारे में हम आपको डिटेल्स में जानकारी देने वाले हैं कि इस फॉर्म को भरने के लिए लास्ट डेट क्या रहेगा, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है, हाइट क्या रहेगा, सिलेबस क्या है, एज क्या है, फिजिकल किस तरह का होगा, इसमें नेगेटिव मार्किंग है या फिर नहीं है। बहुत बार लोगों के मन में ये सवाल उठने लगता है कि यार दिल्ली पुलिस में जो नेगेटिव मार्किंग रहता है या फिर नहीं रहता है, तो ये भी हम आपका जो प्रॉब्लम है, आपके मन में जो सवाल उठ रहे हैं, सारा कुछ इस वीडियो में कंप्लीट होने वाला है। तो वीडियो के साथ आप बने रहिए। तो इसका नोटिफिकेशन पेज पर हम आपको लेके चलते हैं। दोस्तों, यदि इस चैनल पर आप नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसमें central government या state government की कोई भी तरह की यदि vacancy निकल कर आती है तो हम वीडियो लेकर के आते हैं आपके लिए। तो उम्मीद करता हूँ चैनल को आप सब्सक्राइब कर लिए होंगे। चलिए नोटिफिकेशन पेज पर ले चलते हैं, जहाँ पर हम लोग डिटेल्स में बातें करने वाले हैं इसके बारे में। तो दोस्तों, अब हम लोग इसके नोटिफिकेशन पेज पे पहुंच चुके हैं, जहां पे नोटिस में दिया गया है। देखिए, एक आठ दो हज़ार बीस को ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। यहाँ पे constable executive male and female in Delhi police examination 2020, तो मेल और फीमेल के लिए जो है ये vacancy जारी किया गया है, जिसकी हम डेट्स की बात करें कि कब से ऑनलाइन हो रहा है, इसका अंतिम तिथि क्या है, तो देखिए एक आठ दो हज़ार बीस से ऑनलाइन चालू हो गया है और सात नौ दो हज़ार बीस तक आप इसमें ऑनलाइन आवेदन दे सकते हैं। ठीक है, कितना दिन तक, तो सात नौ दो हज़ार बीस तक। यदि हम बात करें कि लास्ट डेट इसका मेकिंग ऑनलाइन पेमेंट का क्या है, पेमेंट आप कब तक कर सकते हैं, तो नौ नौ दो हज़ार बीस तक इसमें ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं। यदि आप बैंक चालान के माध्यम से, ऑफलाइन चालान के माध्यम से यदि आप पेमेंट करना चाहते हैं तो इसका डेट रखा गया है ग्यारह नौ दो हज़ार बीस। ठीक है, और date of computer based examination, यानी कि ये जो आपका परीक्षा होगा वो ऑनलाइन एग्जाम होगा, सीबीटी के माध्यम से होगा। तो इसका जो तिथि रखा गया है एग्जामिनेशन का सत्ताईस ग्यारह दो हज़ार बीस से लेकर के चौदह बारह दो हज़ार बीस, इसके बीच में इसका एग्जामिनेशन आपका होगा। ठीक है, तो इसी के बारे में चलिए हम लोग और यहाँ पे अच्छी तरह से डिटेल्स में इसके बारे में जानकारी ले लेते हैं। तो अभी तक आपको हमने बता दिया इसका कब से ऑनलाइन हो रहा है, ऑफलाइन, और इसका लास्ट डेट क्या है। और भी तो application will be accepted through online mode only. तो ये फॉर्म जो है सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन के माध्यम से ही आप भर सकते हैं। ठीक है, इसका जो एग्जामिनेशन होगा मात्र दो ही लैंग्वेज में होगा, जो सीबीटी के माध्यम से होगा, जिसमें इंग्लिश और हिंदी के माध्यम से आप इसमें परीक्षा दे सकते हैं। फिजिकल के यदि हम बारे में बात करें तो यहाँ पे देखिए फिजिकल मेजरमेंट होगा, P and M T will be schedule and conducted by the Delhi police in Delhi. ठीक है, तो ये क्वालिफाइंग नेचर की होगी, जो दिल्ली पुलिस के द्वारा आपका फिजिकल लिया जाएगा। ठीक है, चलिए आगे यदि हम इसमें बात करें तो आगे इसमें जो ज़रूरी चीज़ है पे स्केल के बारे में, इसका सैलरी क्या रखा गया है, तो सैलरी देखिए लेवल तीन के हिसाब से आपको इक्कीस हज़ार सात सौ से स्टार्ट होकर के उनहत्तर हज़ार एक सौ तक की आपको सैलरी दिया जाएगा। vacancy डिटेल के बारे में बात करें कि किस किस पोस्ट, किस किस कैटेगरी के लिए कितना सीट दिया गया है, तो यहाँ पे देखिए कांस्टेबल एग्जीक्यूटिव जो मेल के लिए vacancy निकला है उसमें टोटल पोस्ट है तीन हज़ार चार सौ तैंतीस, जिसमें अनरिजर्व के लिए यानी कि जनरल के लिए सोलह सौ इक्यासी है, ई डब्ल्यू एस के लिए तीन सौ तैंतालीस, ओ बी सी के लिए छः सौ बासठ, एस सी पाँच सौ नब्बे और एस टी एक सौ सत्तावन पोस्ट है। तो कांस्टेबल एग्जीक्यूटिव मेल की यदि बात करें, एक्स सर्विस मैन जो है उनके लिए बैकलॉग सहित तो यहाँ पे शामिल है, जिसमें टोटल दो सौ छब्बीस पोस्ट हैं। और मेल जो है कांस्टेबल एक्स सर्विसमैन के लिए जो कमांडो पारा थ्री पॉइंट टू में काम करते हैं उनके लिए टोटल दो सौ तैंतालीस पोस्ट है। और यदि बात करें कि फीमेल के लिए कितने सीटें हैं तो फीमेल के लिए है उन्नीस सौ चौवालीस सीटें, जिसमें जनरल के लिए नौ सौ तैंतीस, ई डब्ल्यू एस के दो सौ दो है, उसी तरह से ओ बी सी के लिए तीन सौ सतासी, तीन सौ अट्ठाईस और चौरानवे एस सी एस टी के लिए। तो दोस्तों इसमें क्या है कि दस प्रतिशत जो vacancy है वो रिजर्व रहेगा एक्स सर्विसमैन के लिए, ठीक है। तो एक्स सर्विसमैन जो व्यक्ति हैं उनके लिए इसमें क्या किया गया है, दस प्रतिशत सीट जो है इसमें आरक्षण कर दिया गया है, रिजर्व कर दिया गया है, ठीक है। और दूसरा हम बात करें कि इस फॉर्म को कौन भर सकते हैं, तो देखिए नेशनलिटी में यहाँ पे लिखा है सिटीजनशिप के बारे में कि in candidate must be the citizen of India, तो भारत के कोई भी लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं। एज लिमिट रखा गया है अठारह से पच्चीस वर्ष, यानी कि यहाँ पे देखिए एक सात दो हज़ार बीस को candidate should not have been born earlier than दो सात उन्नीस सौ पंचानवे एंड लेटर देन एक सात दो हज़ार दो। तो देखिए अठारह से पच्चीस साल की उम्र सीमा रखा गया है, जिसको जिस तरह से आरक्षण मिलते आ रहा है एस टी, एस सी और ओ बी सी वालों के लिए उस तरह से आरक्षण मिलेगा। तो जिनका उम्र पच्चीस साल से ऊपर हो गया, यदि आप ओ बी सी में आते हैं तो आपको अपना आरक्षण कोटा वाला सर्टिफिकेट जमा करना है, जिसमें आपको एज रिलैक्सेशन मिल जाए, तो वहाँ से आपको एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा। एस टी एस सी के लिए पाँच साल है, ओ बी सी के लिए तीन साल है, ठीक है। स्पोर्ट्समैन के लिए पाँच साल इसमें आरक्षण दिया गया है, किसमें, उम्र सीमा में। देखिए यदि हम इसमें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो है कम से कम आपके पास टेन प्लस टू होना चाहिए, यानी कि सीनियर सेकेंडरी से पास होना चाहिए। एलेवेंथ क्लास में यदि आप पास हैं तो यहाँ पे देखिए एक नंबर और दो नंबर पॉइंट यहाँ पे आप देख सकते हैं। यदि ऐसे कोई व्यक्ति हैं जो सर्विंग है, रिटायर्ड पर्सन है जो दिल्ली पुलिस के, ठीक है, और उनका यदि सन या डॉटर हैं तो उनके लिए यदि एलेवेंथ पास ही है तो वो भी फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। और आपके लिए यहाँ पे जो बहुत ज़रूरी चीज़ है सात दशमलव दो में लिखा गया है कि male candidates must possess a valid driving licence L M V यानी कि मोटरसाइकिल और car as on the date of P E and M T learner licence is not acceptable. तो आपके पास एक मोटरसाइकिल का भी यानी कि फोर व्हीलर और टू व्हीलर का लाइसेंस आपके पास होना चाहिए जो मेल कैंडिडेट्स हैं उनके लिए। और यहाँ पे लर्नर लाइसेंस जो है उनका कोई वैलिड नहीं है, वैलिडिटी उसका यहाँ पे नहीं माना जाएगा, उसको वैलिड नहीं माना जाएगा। तो आपके पास ये चीज़ होना चाहिए, ट्वेल्थ पास और ड्राइविंग लाइसेंस भी होना चाहिए।
कोई ऐसे व्यक्ति जो एनसीसी के सर्टिफिकेट जिनके पास है उनके लिए यहाँ पे कोई छूट दिया गया है। जैसे यहाँ पे एनसीसी का जो सर्टिफिकेट कैटेगरी है, एनसीसी सी सर्टिफिकेट जिनके पास है उनको पाँच प्रतिशत maximum marks of the examination में छूट मिलेगा। एनसीसी बी कैटेगरी वाले जिनके पास है उनके लिए तीन प्रतिशत की छूट मिलेगा और एनसीसी ए वाले जिनके पास है उनको दो प्रतिशत का छूट दिया जाएगा। यदि हम बात करें how to apply के बारे में तो यहाँ पे देखिए आपका यहाँ पे वेबसाइट दिया गया है S S C dot N I C dot in पर, इसके ऊपर जाके आप फॉर्म को भर सकते हैं, वहाँ से, ठीक है, अप्लाई कर सकते हैं। आपको फॉर्म फॉर्म अप्लाई करते समय एक चीज़ का और ध्यान देना है कि अब जो फ़ोटो वहाँ पे जो डालिएगा उसको वो जो है तीन महीने से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए और बीस के बी से लेकर के पचास के बी के बीच होना चाहिए। और सबसे बड़ी बात यहाँ पे क्या लिखा गया है कि आपका जो फ़ोटो है, डेट ऑफ फ़ोटो, जब अपने फ़ोटो खिंचवाया हो उसका एक डेट यहाँ पे मस्ट इंक्लूड होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे इसलिए यहाँ पे डार्क करके लिखा गया, अंडरलाइन करके लिखा गया, ये चीज़ आपको ध्यान देना है कि आपका तीन महीना से ज़्यादा पुराना फ़ोटो नहीं होना चाहिए, इसलिए इसको ऐसा लिखा गया है, ठीक है। लास्ट डेट ऑफ एप्लीकेशन सात नौ दो हज़ार बीस यहाँ पर रखा गया है। देखिए यदि हम एप्लीकेशन फ़ी के बारे में बात करें तो यहाँ पे देखिए जनरल और ओबीसी के लिए एक सौ फ़ी रखा गया है और एसटी एससी और जो वुमन कैंडिडेट्स हैं, जो महिला हैं, उनके लिए बिल्कुल फ़ी यहाँ पे नहीं है। Reservation are exempted from payment of fee, तो ठीक है, तो इनके लिए बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। आप इनको जो ये इनको फॉर्म भरने के लिए पैसा नहीं लगेगा। यदि आप महिला हैं तो आपको पैसा भरने में नहीं लगेगा, एस टी एस सी हैं तो अभी आपको पैसा भरने में नहीं लगेगा। जबकि आप जनरल या फिर ओबीसी कैटेगरी से आते हैं तो आपको एक सौ रुपया पेमेंट यहाँ पे करना होगा। अब हम लोग यहाँ पे बात करेंगे सिलेबस के बारे में। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट आपका जो होगा वो किस तरह की होगी। तो देखिए सौ क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा जो सौ नंबर का होगा, जिसमें आपका जनरल नॉलेज और करंट अफेयर्स के नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने होंगे फिफ्टी और मैक्सिमम मार्क्स होंगे फिफ्टी, ठीक है। यहाँ पे देखिए पार्ट बी में रीजनिंग है पच्चीस नंबर के रहेंगे पच्चीस प्रश्न, और यहाँ पे न्यूमेरिकल एबिलिटी पंद्रह प्रश्न रहेंगे, ठीक है, मैथ के। और यहाँ पे कंप्यूटर से भी प्रश्न पूछे जाएंगे दस प्रश्न दस नंबर के। टोटल समय आपको मिलेगा डेढ़ घंटा यानी कि नब्बे मिनट। यहाँ पे देखिए बहुत आदमी के मन में था नेगेटिव मार्किंग के बारे में, तो यहाँ पे स्पष्ट किया गया है कि यदि आप एक प्रश्न गलत करते हैं तो जीरो दशमलव दो पाँच पॉइंट यहाँ पे काट लिया जाएगा, यानी कि चार गलत करते हैं तो आपका सीधा एक नंबर कट जाएगा। यही चीज़ आपको ध्यान में लेकर के चलना है। आगे लिखता है candidates are therefore advise to keep this mind while answering the question. आपको ये चीज़ ध्यान में रखना है कि इसमें नेगेटिव मार्किंग है, इसलिए आपको यानी कि इधर उधर से नहीं मारना है, जो जान रहे हैं उसी को मारिए, ठीक है।
चलिए अब जो बहुत ज़रूरी चीज़ है जैसे कि फिजिकल टेस्ट के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मेल कैंडिडेट्स की हम बात कर रहे हैं। यहाँ पे यदि किसी का उम्र आरक्षण को दे करके किसी का एज यदि तीस साल से ऊपर हो जाता है, अप टू थर्टी ईयर्स, ठीक है, देखिए अप टू नहीं तीस वर्ष तक, तो छः मिनट में आपको छः मिनट में सोलह सौ मीटर की दौड़ लगाना है। तो यहाँ पे कन्फर्म है कि इसमें जो दौड़ होगी सोलह सौ मीटर की होगी छः मिनट में। लॉन्ग जंप होगा आपका चौदह फीट और हाई जंप होगा तीन फीट नौ इंच। यदि तीस से चालीस साल के बीच यदि उम्र है तो सात मिनट आपको दिया जाएगा सोलह सौ मीटर दौड़ने के लिए और तेरह फीट लॉन्ग जंप है और तीन दशमलव छः फीट हाई जंप है। यदि चालीस साल से ऊपर उम्र हो जाता है तो आठ मिनट समय दिया जाएगा सोलह सौ मीटर दौड़ने के लिए और बारह फीट की लॉन्ग होगी जंप और तीन दशमलव तीन फीट होगी इसमें क्या हाई जंप। तो ये हो गया मेल कैंडिडेट के लिए सोलह सौ मीटर की दौड़ होगी और कितना कितना समय दिया जाएगा ये भी वहाँ पे बता दिया गया है। यदि हम हाइट की बात करें तो हाइट देखिए कम से कम आपका 170 सेंटीमीटर होना चाहिए। पाँच centimetre for residents of hill areas, ठीक है, जो हिल एरियाज के जो लोग हैं उनको पाँच सेंटीमीटर की छूट दिया जाएगा। तो यदि हिल एरिया के जो लोग हैं असम, मेघालय, हिमाचल प्रदेश वगैरह के, जम्मू कश्मीर के, तो वो ये वीडियो को रोक करके थोड़ा सा पढ़ लें कि कहाँ कहाँ से आते हैं, उनको यहाँ पे छूट मिलेगा। पाँच सेंटीमीटर एस टी कैंडिडेट्स को छूट मिला है और पाँच centimetre in case of sons of serving retired और यहाँ पे दिल्ली पुलिस के जो लोग हैं उनको भी पाँच पर पाँच परसेंट की पाँच सेंटीमीटर की छूट दिया गया है। चेस्ट की यदि हम बात करें तो देखिए चेस्ट कम से कम इक्यासी सेंटीमीटर होना चाहिए और आपको चार सौ चार सेंटीमीटर आपको फुलाना है, यानी कि पचासी सेंटीमीटर आपको फुला के होना चाहिए। पाँच यहाँ पे छूट दिया गया है इन लोगों को, एस टी एस सी वालों को। और यदि फिजिकल टेस्ट की हम फीमेल की बात करें तो बहुत ज़रूरी है, फीमेल वाला देख लीजिए, जिनका उम्र तीस वर्ष तक है, आठ मिनट में सोलह सौ मीटर दौड़ना है, लॉन्ग जंप है दस फीट और हाई जंप है तीन फीट। जिनका उम्र तीस से चालीस साल है, नौ मिनट दिया जाएगा, सोलह सौ मीटर दौड़ना है, नौ फीट लॉन्ग जंप है और दो दशमलव नौ फीट है हाई जंप। जिनका उम्र चालीस से ऊपर चालीस साल से ऊपर है, दस मिनट का समय दिया जाएगा, लॉन्ग जंप है आठ फीट और हाई जंप है दो दशमलव छः फीट। तो ये हमने यहाँ पे बात कर लिया इसका फिजिकल के बारे में कि इसमें क्या-क्या फिजिकल रहेगा, किस तरह से इसमें फिजिकल देना है। तो दोस्तों हमने इसमें लगभग लगभग सारा चीज़ बता दिया है। अब आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और यदि दोस्तों आप इस फॉर्म को भरना चाहते हैं तो हम आपको एक चीज़ बता देते हैं कि आप इसको कम से कम अपने से एक बार इसका जो नोटिफिकेशन पेज है, जो पीडीएफ फाइल जो आता है, उसको एक बार डिटेल्स में पढ़ ले, उसके बाद ही फॉर्म भरे। हो सकता है कि मेरे से कुछ छूट गया होगा जो आपको जानकारी हम नहीं दे पाए, बहुत लंबा पेज है तो उतना यदि हम वीडियो बनाएंगे तो लगभग एक घंटा चल जाएगा, इसलिए हमने ज़रूरी ज़रूरी चीज़ों को ही इंक्लूड किया है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आए, पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए थैंक यू, मिलते हैं फिर किसी दूसरे वीडियो में।